सीमा पर पाकिस्तान के साथ बने तनाव के बीच एक बड़ा घटनाक्रम हुआ है। दोनों देशों ने डीजीएमओ स्तर की बातचीत की है और क्या है इसके मायने बताने के लिए हमारे साथ है जाने माने रक्षा विश्लेषक विंग कमांडर रिटायर प्रफुल्ल बक्शी। बक्शी साहब, जिस तरीके से घटनाक्रम हुआ है, कैसे देखते हैं आप?
देखिए, ये एक अच्छी खबर है कि अब पाकिस्तान को पता चल गया है कि भारत के साथ से जो रिएक्शन है वो अत्यंत कठोर होता है। और उन्होंने पहले सीज़ फायर जो दो दो हज़ार तीन में जो मीटिंग हुई थी उसके उसके उल्लंघन शुरू कर दिए थे। तो अब दोबारा वो सोच रहे हैं और उनको होश एक किस्म से आ गया है कि बार बात दोबारा करनी चाहिए। और डीजीएमओ हमारे और हमारी गवर्नमेंट ने एग्री कर दिया है और डीजीएमओ डीजीएमओ के लेवल के पर बात होगी, दोबारा सीज़ फायर उस क्षेत्र में रखी जाएगी ताकि लोग अपनी अपनी जगह वापस जा सकें, सिविलियंस जो हट गए थे उनको वापस जा सकें। देखिए, ये लड़ाई होती है तो सिविलियंस को सबसे ज़्यादा हमारे नागरिकों को दोनों तरफ के उनको अत्यंत कठोरता कठोरता का सामना करना पड़ता है, कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है। तो इसलिए इन सब चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए सीज़ फायर का अब होना एक बहुत अच्छा न्यूज़ है। पर उसमें ये ज़रूर याद रखें कि इसका मतलब ये थोड़ी है कि हम अपनी तैयारी कम कर देंगे या अपना चौकस चौकन्नापन या अब चौकस होना कम कर देंगे। हमारी तैयारी वही रहेगी जिसको कहते हैं एयरफोर्स में स्टैंड टू मिनट्स रेडीनेस की बात होती है। यहाँ पे रेडीनेस टोटल रहेगी, पर हम टोटल सीज़ फायर का की इज्जत करेंगे। पर अगर ये हमको पता चलता है कि वो सीज़ फायर का उल्लंघन कर रहे हैं, कर रहे ही नहीं, करने वाले हैं एक दिन पहले, तो हम प्री एम्प्ट करेंगे। ये हमारे को सलाह देनी चाहिए अपने डीजीएमओ को भी कि ये मत कहिए कि वही नीति हम अपनाएंगे कि पहले आप हमला करेंगे फिर हम उसकी उचित कार्रवाई करेंगे। वो उचित कार्रवाई में हम को हमको बहुत नुकसान होता है, हमारे सिविलियंस को बहुत नुकसान होता है। प्रीएम्प्ट करना पहला हमला करना नहीं है। प्रीएम्प्ट का मतलब है जब हमला होने वाला है हम उसके एक दिन पहले हमारी इंटेलिजेंस तगड़ी होनी चाहिए, बचाव करना।
बचाव करना और बचाव करना ज़रूरी है, लेकिन सबसे बड़ा सवाल ये भी है कि जो इससे पहले देखा गया है सीज फायर वायलेशन पाकिस्तान की ओर से हो जाता है, लगातार वो उल्लंघन करता है।
बिल्कुल।
ऐसे कई बार घटनाक्रम रहे हैं जब सहमति बन गई सीज फायर होने की और उसके बाद पाकिस्तान की ओर से तोड़ दिया गया, तब भारत की क्या रणनीति होनी चाहिए?
देखिए, क्यों तोड़ दिया जाता है, बात सारी ये है, गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट अगर आपने बात करी है, ये चीज़ जो होती है पाकिस्तान आर्मी को बड़ी महंगी पड़ती है। क्यों महंगी पड़ती है? पाकिस्तान की आर्मी ने ही तो पूरा का पूरा अपना जमावड़ा बनाया हुआ है पाकिस्तान में। पचासी प्रतिशत जो उनकी जो तिजारत है वो पाकिस्तान की आर्मी के थ्रू जाती है, उनको बहुत फ़ायदा होता है। ये सारा इकोनॉमिक गेन्स का खेल है और वो नहीं चाहते कि उनकी ये अहमता, उनकी ये।
आइडेंटिटी कम हो, उनकी अहमता कम हो, वो वो नहीं चाहते कि किस तरीके से वो अपना नुकसान देखें, तो वो क्या करते हैं, सीज़ फायर नहीं होने देना चाहते, वो बेसिकली फैलसुफी नहीं होने देना चाहते। आप अगर सजेस्ट करें कि बॉर्डर खोल देंगे, वीज़ा हट जाएंगे, तो पाकिस्तान की आर्मी तीसरे दिन घर चली जाएगी, मतलब वो हालत नहीं रहेगी, फिर वो इंडियन आर्मी की तरह एक इज्जतदार आर्मी बन जाएगी। पर इस समय उसके उसको बहुत चीज़ें उसके हाथ से फिसल जाएंगी अगर ये सारा खुशहाली का माहौल आ जाए, वो नहीं चाहेंगे। तो अब पाकिस्तान की आर्मी की जब ठोकरें लगनी शुरू हुई हैं, तब उन्होंने इस बात को वे तवज्जो देने की कोशिश कर रहे हैं और निश्चय कर लिया है कि अब हम डीजीएमओ डीजीएमओ के लेवल पे जो मीट मीटिंग होगी उसकी इज्जत करेंगे और सीज़ फायर को कायम रखने की कोशिश करेंगे।
बावजूद इसके सरकार ने साफ कर दिया, दो टूक कहा है विदेश मंत्री ने कि पाकिस्तान के साथ समग्र बातचीत नहीं हो सकती, और ऐसे में क्या ये जो डीजीएमओ लेवल की बातचीत है ये समग्र बातचीत की ओर इशारा करती है? आने वाले दिनों में अगर सीज फायर वायलेशन बना रहता है, जब सीज फायर उल्लंघन नहीं होता है, तो क्या ये समग्र बातचीत के दरवाजे खोलती दिखती है?
देखिए, समग्र बातचीत के भी बड़े बड़े डेफिनेशन हैं, पर समग्र बातचीत तो ज़रूर होगी, ये दरवाजे खोलेंगे, पर उस बातचीत के अंदर कौन बैठते हैं, फिर बात सवाल ये बैठेगा, क्या हुर्रियत को भी लगाएंगे बीच में, सेपरेटर्स को भी लगाएंगे बीच में, ऑपोजिशन यहाँ पे आ जाएगी। तो ये भी चीज़ें हमें देखनी चाहिए, समग्र बातचीत किसके बीच में होगी। और दूसरी बात, हम एक ये क्यों नहीं सोच देख रहे कि हमारे पास में रेड क्रॉस है, पाकिस्तान के पास में रेड क्रेसेंट है, उनको भी इन्वॉल्व करना चाहिए इस कि अपने जो सिविलियंस हैं उनकी देखभाल के लिए, सुरक्षा के लिए वो भी इन्वॉल्व हों। तब ऐसा लगेगा कि सिर्फ फौज ही फौज नहीं है, अब हमारी समाज की बाकी लोग और बाकी संस्थाएं भी हिस्सा ले रही हैं। इससे पूरी पूरे माहौल में एक खुश खुशनुमा माहौल बन जाएगा, जैसे कि एक अच्छा प्रदर्शन होगा कि रेड क्रॉस भी लगी है, सब लगे हैं, अब उनको रीस्थापित कर रहे हैं, दोबारा स्थापित कर रहे हैं सिविलियंस को, उनकी मरहम पट्टी में काम आ रहे हैं, इत्यादि कई चीज़ें होंगी। तो ये भी, इस चीज़ को भी हमको ध्यान में रखना चाहिए।
धन्यवाद बात करने के लिए। सीधे तौर पर मानना है रक्षा विश्लेषक विंग कमांडर रिटायर प्रफुल्ल बक्शी का कि सीज फायर भले ही यहाँ पर हो गया हो, दोनों मुल्कों के बीच सहमति जता दी गई हो डीजीएमओ लेवल की बातचीत में, लेकिन भारत को अपनी सुरक्षा तैयारियों में कोई कोताही नहीं रखनी चाहिए, वो तैयारियां उसकी बदस्तूर जारी रहनी चाहिए। कैमरामैन पवन शर्मा के साथ प्रदीप कुमार, टोटल न्यूज़, दिल्ली।